Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए Avenue Supermarts यानी कि डी मार्ट। बहुत सारे रिटेल स्टोर्स आपने देखे होंगे डी मार्ट के। यहाँ पे आज क्वार्टर वन के नतीजे आए हैं सामने, यानी कि जो क्वार्टर लॉकडाउन वाला क्वार्टर था उसके नतीजे आए हैं। इंपॉर्टेंट, धीरे धीरे नतीजे आने लग गए हैं। अभी टीसीएस के नतीजे आए थे, लेकिन टीसीएस तो एक आईटी कंपनी है तो इतना इंपैक्ट नहीं पड़ना था, ऑलरेडी उसके प्रोजेक्ट चल रहे हैं, घर से काम चल रहा था। लेकिन डी मार्ट, डी मार्ट तो एक ऐसा है कि मतलब भीड़ भाड़ जाती है, रिटेल स्टोर्स में सामान खरीद के लाती है और अपने घर चले जाती है। लेकिन अब भीड़ भाड़ घर से बाहर निकली ही नहीं तो प्रॉफिट का झटका आप देख सकते हो। प्रॉफिट का झटका मैं इसको कहूंगा। चलिए बात करते हैं इसके बारे में थोड़ा डिटेल में, रिजल्ट को देखते हैं, साथ में टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस को देखते हैं और एक बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन और भी है वीडियो के एंड में, उसको भी देखेंगे। और साथ के साथ सबसे पहले रिजल्ट की ओर चलते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप बहुत सारी चीजें मिस कर रहे हो। जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और आपको अगर अपनी थीसिस बनानी है शेयर मार्केट के बारे में, कब इन्वेस्टमेंट करनी है, कब आपको शेयर बेचना है, कब खरीदना है, किस तरीके से रिस्क मैनेज करना है, तो आपके लिए पूरी सीरीज बनी हुई है। बस आपको ज्वाइन बटन दबाने की देरी है, ज्वाइन बटन पर क्लिक कीजिए। ऐसा नहीं कि देखिए लाखों रुपए का कोर्स आपको बिल्कुल ना के बराबर एक चाय के कॉस्ट में, एक सिगरेट की कॉस्ट में आपको मिल रही है, मान के चलिए। और बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सीरीज है, ताकि आपको यहाँ पे सीरियसनेस ऐड करने के लिए वो मेंबरशिप रखी गई है। जो लर्निंग के लिए सीरियस है वो यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। लर्निंग के साथ साथ क्योंकि प्रैक्टिस की भी जरूरत आपको पड़ेगी। अब मैं आपको सीधे लेके जा रहा हूँ डी मार्ट के ऊपर। डी मार्ट बहुत ही जबरदस्त शेयर है, Avenue Supermarts, डेढ़ लाख करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन अपने आप में बहुत ही बड़ा, प्रॉफिट ग्रोथ, सेल्स ग्रोथ बहुत ही जबरदस्त है। लेकिन इस बार रिटेल स्टोर्स का झटका इसको लगना था। रिटेल स्टोर्स में भीड़ तो जुट नहीं पाई, तो सामान खरीद नहीं पाए, तो किस तरीके से पूरा रिजल्ट रहा उसको देखते हैं। पिछले साल जून में ये सारे नंबर्स देखिए करोड़ में है, और हम यहाँ पे बात करेंगे, देखिए पिछले साल जून की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो जो नंबर्स थे उनको देखिए, पांच हजार आठ सौ पच्चीस करोड़, five thousand eight hundred twenty five crore, जो कि अभी कितना है चार हजार करोड़। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि सेल आप देखिए ऑलमोस्ट अप्रैल का महीना और मई का महीना लगभग लगभग बंद था। जून के महीने में अच्छी खासी जो है चीजें मई से स्टार्ट हो गई थी खुलना, लेकिन जून में खुली हैं चीजें, तो उसके बावजूद चार हजार करोड़ की सेल करी है। आप कहोगे प्रॉफिट को झटका जरूर लगा, लेकिन मुझे ये नंबर इंप्रेसिव लगा। अब आप कहोगे यार कैसे, देखिए दो महीने ऑलमोस्ट, मैं कहूंगा डेढ़ महीने के आसपास तो पूरा बंद था, फिर भी चार हजार करोड़ की टोटल इनकम जनरेट की है डी मार्ट ने। बहुत ही बढ़िया बात। ओवरऑल अगर पिछले साल के बेसिस पे देखा जाए तो पच्चीस हजार करोड़ के आसपास की टोटल सेल थी। तो देखिए भैया जून के महीने में खुले चक्कर में भी ये इतना खासा कर, कर गया, बट ओवरऑल झटका जरूर लगा। अब पिछले साल का क्वार्टर में कंपैरिजन अगर आप करोगे तो वहां पे तीन के तीन महीने वर्किंग वाले थे, यहाँ पे डेढ़ महीने, दो डेढ़ महीने एक महीना वर्किंग। अब ये तो हो गया। अब टोटल एक्सपेंसेस को आप देखोगे तो एक्सपेंसेस में भाई आप देखिए एक्सपेंसेस भी कमी हो गई है, three thousand eight hundred seventy five crore के एक्सपेंसेस हैं, जो कि लास्ट ईयर कितने थे, Five thousand three hundred eighteen crore के आसपास के ये एक्सपेंसेस थे लास्ट ईयर, और इस बार ये एक्सपेंसेस भी आप कम ही देख पा रहे होंगे। अब बात करते हैं यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखेंगे और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखेंगे। अब आपको दिखेगा असली झटका। ये एक्सपेक्टेशन थी, देखिए कोई अलग से बात नहीं है, एक्सपेक्टेशन थी प्रॉफिट इस तरीके से गिरेगा और प्रॉफिट गिरा है, क्योंकि रिटेल स्टोर्स तो बंद ही थे ज़्यादातर, तो मात्र 40 करोड़ का प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिला है, जो कि पिछले साल तीन सौ, थ्री हंड्रेड ट्वेंटी थ्री करोड़ था। ये इनिशियल सिग्नल्स है। अब अब देखना कि क्वार्टर वन के नतीजे उन कंपनीज के जिनको सबसे ज़्यादा असर पड़ रहा है, जहाँ पे भीड़ भाड़ जुटती है, जिनके स्टोर्स हैं, जैसे होटल्स हो गए, जिसके टूरिज्म हो गया, इस तरीके से रिटेल स्टोर हो गए, लेकिन जो ऑनलाइन बिजनेसेस हैं उनका फिर भी तेजी से होगा, लेकिन इन चीजों के जहां पे बिक्री पे सीधे असर पड़ रहा है, कस्टमर सीधे इंपैक्ट वाली चीज है, उनका यही हाल आपको देखने को मिलेगा। ये क्वार्टर वन स्टार्ट हो चुका है, अब आपको धीरे-धीरे ऐसे ही सिचुएशन देखने को मिलेगी। तो मात्र 40 करोड़ का प्रॉफिट यहाँ पे दिया गया है, जो कि तीन, थ्री ट्वेंटी थ्री करोड़ था। तो अब देखोगे कितना बड़ा ये डिप है, आप कहोगे यार ये तो बिल्कुल ही नीचे गिर गया। अब प्रॉफिटेबिलिटी, रेवेन्यू देखा आपने, रेवेन्यू में मैं जिस तरीके से कहूंगा कि भाई डेढ़ महीने के कारोबार में इतना रेवेन्यू किया, इतनी सेल की, तो वो अच्छी बात है, इतना इनकम जो है वो अच्छी बात है, पॉजिटिव बात है। अगर मेरे हिसाब से कहोगे तो भाई वो तो पॉजिटिव है, क्योंकि भाई डेढ़ महीने ही काम चला है। लेकिन ओवरऑल पूरे क्वार्टर का देखा जाए तो, क्योंकि ये क्वार्टरली रिजल्ट्स हैं, तो पूरे तीन महीने का देखा जाएगा तो यहाँ पे आप देखोगे कि भाई मात्र चालीस करोड़ का प्रॉफिट हुआ। आप देखिए प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, ये देखा आपने, बिफोर टैक्स कितना 58 करोड़ था। आपने वो सारी चीजें देख ली यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी। अब, अब आप आइए धीरे धीरे करके इसके अर्निंग पर शेयर की तरफ। अभी और इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पे देखेंगे। अर्निंग पर शेयर देखोगे तो पांच रुपए का जो अर्निंग पर शेयर था, इस बार साठ पैसा प्रति शेयर, साठ पैसा प्रति पर शेयर की अर्निंग हुई है। तो ये क्वार्टर वन का झटका आपने देखा, और आगे के लिए और भी रिजल्ट्स आएंगे, इसी तरीके से झटके आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन डी मार्ट के शेयर में इस झटके की वजह से देखिए कोई बड़ा गिरावट यहाँ पे देखने को नहीं मिली। एक मिनट बाद लग रहा था कि गिरावट आ सकती है, लेकिन बड़ी गिरावट नहीं, ऑल्दो लोगों ने उसको खरीद लिया। अब कुछ हद तक गिरावट देखने को मिल सकती है, बट रिवेन्यू मुझे अच्छा लगा। अगर गिरावट आएगी तो आपके लिए एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी होगी, लेकिन उस करेक्शन के रेजोल्यूशन का इंतजार कीजिए, आपको मौका जरूर मिलेगा। अब उससे भी इंपॉर्टेंट बात मैं जो दिखाना चाहता हूं आपको वो देखिए, एवेन्यू सुपरमार्ट के अगर पिछले साल जून के क्वार्टर के हिसाब से आप डाटा देखो तो 245 करोड़ जून की सेल, जून 2018, जून 2019 323 करोड़। आप देख लीजिए अब आप इस बार कितनी है, मात्र 40 करोड़। तो जून का इंपैक्ट तो आपने देख लिया, लेकिन उसके अलावा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न आए हैं जून के। शेयर होल्डिंग पैटर्न जून क्या है तो कैसा असर है, मार्च में कैसा था और जून में कैसा था, उनको कंपैरिजन यहाँ पे करते हैं। देखिए मार्च में अगर म्यूचुअल फंड के पास देखूं मैं तो 3 लाख, क्योंकि जून अभी जस्ट खत्म ही हुआ है तो जून का पूरा डाटा है वो तीन लाख साठ हजार तीन लाख साठ नहीं, तीन करोड़, three crore sixty eight lakh share जो है वो म्यूचुअल फंड वालों के पास थे, यानी कि five point six eight percent की होल्डिंग थी। फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर के पास अगर मार्च की बात करें तो 552 ऐसे फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर थे जिनके पास six crore twenty three lakh share थे, यानी कि nine point six two percent की होल्डिंग थी। उसी तरीके से इंश्योरेंस कंपनीज की होल्डिंग आप देख सकते हो। लेकिन ओवरऑल अगर मैं देखूं ये बड़े इन्वेस्टर के पास कितनी थी, 16.18% की होल्डिंग थी और 10 करोड़ 48 लाख शेयर्स थे। लेकिन रिटेल निवेशक की जब बात आती है तो ऐसे 2,48,000 रिटेल निवेशक थे मार्च में जिनके पास 2.87% की होल्डिंग थी, यानी कि एक लाख, एक करोड़ पिचासी लाख शेयर्स थे। और जो ज्यादा हैं 2 लाख से ज्यादा जिन्होंने पैसे लगा रखे हैं वो 261 लोग ऐसे थे जिनके पास 5.33% की होल्डिंग थी, यानी कि 3 करोड़ 45 लाख शेयर्स थे। अब अभी की करंट सिचुएशन देखिए, फिर कंपैरिजन आप देख लोगे। अब आप करंट सिचुएशन में आपने क्या देखा, यहाँ पे म्यूचुअल फंड 25 से ज्यादा यहाँ पे 26 हो गया, एक बढ़ गया, लेकिन होल्डिंग ओवरऑल कम होती हुई दिख रही होगी, 3,42,000 होगी। पहले कितनी थी, थी ये, इसको कंपैरिजन अगर आप करोगे तो पहले ये थी आपकी ऑलमोस्ट 3,68,000, अब कितनी होगी 3,42,000, यानी कि म्यूचुअल फंड वालों ने अच्छा खासा माल बेचा है। और ये जून का डेटा है, देखिए ये जून क्वार्टर का डेटा है, जून एंड का देखिए। और उसके अलावा अगर मैं बात करूं यहाँ पे देखिए फॉरेन पोर्टफोलियो 572, यानी कि छह लाख चौहत्तर, छह करोड़ चौहत्तर लाख शेयर जो है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर 10.42% की होल्डिंग इनके पास है। पहले कितनी थी उनके पास देखिए फॉरेन 9.62, यानी कि फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स ने माल खरीदा है। पहले 552 लोग थे, अब 572 हो गए और six lakh seventy four thousand share इनके पास हो गए, यानी कि फॉरेन पोर्टफोलियो म्यूचुअल फंड से उठ के फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर की तरफ माल गया है। अब देखिए ये कंपैरिजन मैं इसीलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि ये मार्च वाला क्वार्टर काफी गिरावट वाला था, तो किसने खरीदा किसने बेचा वो आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। और अगर यहाँ पे देखो आप इंडिविजुअल रिटेल निवेशक पहले कितने थे देखिए यहाँ पे जून में कितने 2,70,000 हो गए, पहले ये कितने थे ऑलमोस्ट 2,48,000, यानी कि रिटेल निवेशकों ने भी माल, नंबर ऑफ रिटेल निवेशक बढ़े हैं, लेकिन ओवरऑल शेयर्स यहाँ पे रिटेल निवेशकों के आपको कम होते हुए नजर आ रहे हैं या ज्यादा होते हुए नजर आ रहे हैं, जरा देखते हैं। रिटेल निवेशक देखिए पहले 1,85,000 था और अब लग 1,84,000, थोड़ा सा कम हुए, मतलब ऑलमोस्ट सिमिलर सिचुएशन यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल म्यूचुअल फंड से माल गया है एफपीआई की तरफ, एफपीआई के अकाउंट भी बढ़े हैं और एफपीआई के शेयर्स भी बढ़े हैं, पूरा का पूरा होल्डिंग बढ़ा हुआ है। अब डीमार्ट के हमने डिटेल देखी तो एक नजर डीमार्ट का हम देखते हैं यहाँ पे आपको टेक्निकल एनालिसिस, डीमार्ट की टेक्निकल एनालिसिस देखिए किस तरीके से गिरावट आई, क्या कुछ हुआ यहाँ पे, ये देखिए। अब आप मार्च सीरीज में जब गिरा था ये शेयर और बिल्कुल लो पॉइंट पे गया था 1740, उसके बाद बहुत ही जल्दी रिकवरी देखने को मिल गई थी, बहुत ही जल्दी रिकवरी देखने को मिल गई थी। अगर मंथली पे देखो तो क्या सिचुएशन थी, मंथली पे देखिए एकदम डाउन आया, इतनी लंबी लोअर शेडो, और उसके बाद देखिए कहा, लेकिन इसका जो अपर प्राइस बैंड है ये 2500 के आसपास, ये एरिया ये पार ही नहीं कर पा रहा। आपने देखा लंबी अपर शेडो गिरा, फिर से देखिए ये चढ़ा, उसके बाद देखिए दोनों पिछले दो महीने यानी कि मई मंथ जून मंथ बिल्कुल लंबी लंबी अपर शेडो वाले देखने को मिल रहे हैं। और मुझे लग रहा है कि अभी ये जुलाई मंथ में जो करेक्शन चल रही है वो थोड़ा करेक्शन और हो सकती है। अब रिजल्ट देखिए मात्र 40 करोड़ का प्रॉफिट इसने दिखाया, शेयर अच्छा है नो डाउट, लेकिन ये करेक्शन जो है आपके लिए अपॉर्चुनिटी हो सकती है। लेकिन अपॉर्चुनिटी में करेक्शन के रिजॉल्व होने का इंतजार करना बहुत ही अच्छी बात है। अब आप कहोगे कैसे, क्या, कौन से करेक्शन के रिजॉल्व? अगर आप वीकली चार्ट को देखो तो जहां से इस तरीके से करेक्शन आई थी, इसका रिजोल्यूशन कहाँ पे हुआ था? ये ऑलमोस्ट 2000 के लेवल पे रिजोल्यूशन हुआ था। ऑल्दो 1700 के लेवल तक गया था, लेकिन 2000 के लेवल पर रिजोल्यूशन हुआ था। और जल्दी आपको रिजोल्यूशन अगर देखना है तो आप छोटे टाइम फ्रेम पे जाके समझ सकते हो, डेली टाइम फ्रेम पे। अब फिलहाल ये करेक्शन चल रही है, लेकिन इस करेक्शन का अब इंपॉर्टेंट बात है रिजल्ट का कैसा असर है। रिजल्ट तो बिल्कुल ही खत्म आया है, तो नेगेटिविटी आ सकती है। अगर नेगेटिविटी आती है, देखिए हर तरीके से अगर नेगेटिविटी आती है तो यहाँ पे 2024 के आसपास इसका जो ये सपोर्ट है, ये फिफ्टी, फिफ्टी ई एम ए वीकली की लाइन काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाली है। मुझे नहीं लगता कि वापस ये 1720 तक जाएगा, इन्हीं रेंजेस से वापस आने की कोशिश करेगा, क्योंकि रेवेन्यू बढ़िया रेवेन्यू दिखाया है खाली डेढ़ महीने की वर्किंग पे, तो ये झटका लग सकता है। अगर यहाँ लेवल तक आएगा तो एक अपॉर्चुनिटी, लेकिन एंट्री कब करनी है? करेक्शन के रिजोल्यूशन के बाद, गिरते हुए नहीं पकड़ना वापसी के टाइम पे। अभी फिलहाल डेली सिचुएशन पे आप देख पा रहे हो कि हाँ ये बियरिश क्रॉस बनने को तैयार है। डेली की बड़ी कैंडल 8 जुलाई को ऑलरेडी देखने को मिली थी, 9-10 को छोटी-छोटी कैंडल देखने को मिल रही है। और अगर ये 2274 का लेवल तोड़ता है तो मैं पेन एक्सपेक्ट कर रहा हूं यहाँ पे, ज्यादा नहीं तो एटलीस्ट ये लेवल धीरे धीरे आपको सपोर्ट का काम करेंगे। और पिछली बार जिस लाइन ने सपोर्ट का काम किया था यानी कि 200 डे सिंपल मूविंग एवरेज, और अभी भी वो लाइन देखिए 2100 के आसपास बैठी हुई है, तो ये इंपॉर्टेंट है, 2100 का लेवल, इसको ध्यान से देखना। फिलहाल यहाँ वाइंड अप करते हैं वीडियो को। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। और इस तरीके से टेक्निकल एनालिसिस अगर आपको सीखनी है तो आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। एंड क्वार्टरली रिजल्ट्स आपके पास अब आते रहेंगे बिल्कुल। और साथ के साथ मैं आपसे यही कहूंगा कि भाई प्रैक्टिस करते रहिए टेक्निकल एनालिसिस, चाहे कितना भी अच्छा शेयर क्यों ना हो, रिस्क को मैनेज करिए। And thank you, thank you for watching the video.